औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज physics की क्लास में हम चैप्टर नंबर थ्री कंटिन्यू कर रहे हैं, kinematics of linear motion. Previous lecture में हमने थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन की डेरिवेशन की और आज के लेक्चर में इंशाअल्लाह हम इस चैप्टर के numerical सॉल्व करेंगे। तो हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले इस्लामिक इंटीग्रेशन, जो कि कुरान पाक की सूरत नंबर दो की आयत नंबर दो सौ चौरासी, अल्लाह ही का है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है, और अगर तुम जाहिर करो जो कुछ तुम्हारे जी में है या छुपाओ, अल्लाह तुमसे इसका हिसाब लेगा। तो जिसे चाहेगा बख्शेगा और जिसे चाहेगा सज़ा देगा, और अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। आज के हमारे कंटेंट्स में शामिल होंगे आपके बुक के सॉल्व्ड एक्सरसाइजेस, Solved examples जो आपके चैप्टर के दरमियान में मौजूद हैं, और प्रॉब्लम ऑफ एक्सरसाइज यानी कि न्यूमेरिकल्स जो आपके एक्सरसाइज के अंदर numerical दिए हुए हैं, प्रॉब्लम्स दी हुई हैं, वो सॉल्व करेंगे, और कुछ examples जो आपके बुक के अंदर मौजूद हैं चैप्टर के दरमियान में, वो न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व करेंगे। एग्जाम्पल नंबर 3.1 ये आपके चैप्टर के दरमियान में मौजूद है, एक्सरसाइज के चैप्टर के। तो एग्जाम्पल नंबर 3.1 है, a motorcyclist covers 150 metre in 10 seconds, find the speed of the motorcyclist. अब देखें ये जो रेड से शो किया गया है ये आपका डेटा है। अब सबसे पहले हमें numerical की तरतीब समझनी होगी, तो सबसे पहले numerical में जो चीज़ हमें चाहिए होती है वो क्या है, डेटा। अब इसमें डेटा क्या दिया हुआ है, जैसे हाईलाइट किया गया अ मोटरसाइकिलिस्ट कवर्स 150 मीटर, तो इसका मतलब है ये जो 150 मीटर यानी उसने तय किया, तो ये क्या हो गया, डिस्टेंस हो गया। तो हमने डिस्टेंस लिख दिया अपने डेटा में कि हमें डिस्टेंस बताया गया जो कि एस से रिप्रेजेंट किया जाता है, वो है 150 मीटर। साथ में टाइम दिया हुआ है 10 सेकंड्स का, तो हमने अपने डेटा में लिख दिया कि टाइम इसने कवर किया है, टाइम इसने जो इस्तेमाल किया वो क्या है, 10 second. Find the speed of the motorcyclist, यानी हमने स्पीड मालूम करनी है, तो स्पीड को हम v से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हमने क्वेश्चन मार्क लिख दिया, यानी कि ये हमें फाइंड करना है, जिसको हम कहते हैं रिक्वायर्ड डेटा, ठीक है, यानी ये हमें हमारी रिक्वायरमेंट है, ये हमें फाइंड करना है। उसके बाद हम फॉर्मूला लिखते हैं। अब स्पीड का फार्मूला क्या होगा हमारे पास, तो स्पीड का फार्मूला है हमारे पास डिस्टेंस अपॉन टाइम, यानी हम डिस्टेंस को टाइम से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास क्या बन आ जाएगा, स्पीड आ जाएगी। तो हम डिस्टेंस को टाइम, तो हमारे पास सॉल्यूशन में स्पीड का फॉर्मूला था डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो डिस्टेंस हमारे पास था 150 और टाइम जो कंज्यूम हुआ था वो था 10 सेकेंड्स। तो 150 को 10 से अगर हम डिवाइड कर देते हैं तो हमारा आंसर आ जाता है 15 मीटर पर सेकेंड, जो कि स्पीड है, और स्पीड का यूनिट मीटर पर सेकेंड जो हमें लाजमी आंसर के साथ लिखना होगा।
तो इसका मतलब ये हुआ hence the speed of the motorcyclist is 15 metre per second, यानी कि जो स्पीड थी जो हमें मालूम करनी थी वो कितनी थी, 15 मीटर पर सेकेंड। इसी तरीके से एग्जाम्पल नंबर 3.2 जिसका क्वेश्चन आपके सामने आ गया, The velocity of a motor car moving along a road increased from 10 meter per second to 50 meter per second in 8 seconds. Find its average acceleration. अब डेटा में क्या-क्या चीज मेंशन की जाएगी, देखें एक मोटर कार है जो मूव कर रही है एक रोड के ऊपर, जिसकी स्पीड जो है वो इंक्रीज होकर पहले 10 मीटर पर सेकंड थी, अब 50 मीटर पर सेकंड हो गई, यानी 50 मीटर पर सेकंड हो गई है। और इस दौरान जो टाइम उसको लगा है वो कितना है, 8 सेकंड का। अब आपको मालूम है कि जो वेलोसिटी होती है ये दो तरह की होती है, तो पहले वाली जो वेलोसिटी है वो इनिशियल वेलोसिटी है और बाद वाली जो वेलोसिटी है वो फाइनल वेलोसिटी है। तो हम डेटा बनाएं अगर इसका, तो डेटा में हमारे पास initial velocity of the car आ जाएगी 10 मीटर पर सेकेंड, और जो इंक्रीज हो गई वेलोसिटी यानी कि जो फाइनल वेलोसिटी, अब जो उसकी वेलोसिटी हो गई इंक्रीज होने के बाद वो फाइनल वेलोसिटी है और वो है 50 मीटर पर सेकेंड। और इस दरमियान जो टाइम लगा वो कितना लगा, टी 8 सेकेंड का। अब मालूम क्या करना है, एक्सेलरेशन ऑफ द कार, यानी कार का एक्सेलरेशन फाइंड करना है। तो A is equals to question mark. अब एक्सेलरेशन का फॉर्मूला हमने पढ़ा हुआ है कि एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है, V F minus V I upon T, यानी final velocity minus initial velocity divided by time. तो हमारे पास डेटा में फाइनल वेलोसिटी भी मौजूद है, इनिशियल वेलोसिटी भी मौजूद है और टाइम भी मौजूद है। तो हम क्या करेंगे, अपने फॉर्मूले में वैल्यू पुट। तो सॉल्यूशन में हमने क्या किया, अपनी फार्मूले में वैल्यूज पुट कर दी, यानी कि acceleration equals to 50 minus 10 divided by 8। अब 50 जो है वो फाइनल वेलोसिटी है, 10 जो है वो इनिशियल वेलोसिटी है और 8 जो है वो टाइम है। तो 50 में से 10 माइनस करेंगे तो क्या आएगा, 40 आ जाएगा हमारे पास। तो हमने लिख दिया acceleration is equals to 40 upon 8। तो 40 को 8 से अगर हम डिवाइड करें तो 8 के टेबल में 40 आएगा, 8 फाइव ज़ा 40। तो एक्सेलरेशन आ गया हमारे पास 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, क्योंकि एक्सेलरेशन का जो यूनिट है, चैप्टर नंबर 2 में हमने यूनिट्स पढ़े, उनके ड्राइव क्वांटिटी है एक्सेलरेशन, तो इसका यूनिट जो हमारे पास बनता है वो क्या होता है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो इसका मतलब है हमारे पास एक्सेलरेशन आ गया 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो हमारा आंसर आ गया acceleration A is equal to 5 metre per second square. आगे चलें प्रॉब्लम नंबर 3.5। अब हमारी प्रॉब्लम नंबर 3.5 है जो हम सॉल्व करने जा रहे हैं, ये आपकी बुक की एक्सरसाइज है जिसमें प्रॉब्लम्स दी हुई हैं, उसकी 3.5 problem number. A body starting from rest require, acquires a velocity of 10 meter per second in 5 seconds. Calculate the acceleration, the distance covered by the body in 5 seconds. अब देखें यहां एक चीज आपको समझनी है। अब यहां पर एक वेलोसिटी दी हुई है जो कि है 10 मीटर पर सेकेंड, और दूसरी वेलोसिटी आपको खुद मालूम करनी है। कैसे मालूम करेंगे?
स्टेटमेंट से। अब स्टेटमेंट क्या है? A body starting from rest. अच्छा, जो स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट है इसका मतलब है कि एक बॉडी जो अभी रुकी हुई है, ठीक है, यानी रेस्ट की हालत में, अब वो चलना शुरू कर रही है, तो इनिशियल वेलोसिटी जो होगी इस कंडीशन में जीरो होगी। यानी जब भी numerical में किसी बॉडी के रेस्ट पोजीशन से चलने का जिक्र हो कि कोई बॉडी जो है वो स्टार्ट कर रही है रेस्ट से, पहले रेस्ट पोजीशन में थी अब चलना शुरू कर रही है, तो हमेशा इनिशियल वेलोसिटी हम अपने डेटा में जीरो लिखेंगे किसी भी ऑब्जेक्ट की। तो यहां पर क्योंकि स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट का वर्ड दिया हुआ है तो इसलिए हम अपने डेटा में लिखेंगे कि हमारे पास जो इसकी इनिशियल वेलोसिटी है वो जीरो होगी। Acquires the velocity of 10 metre per second. अब जो गिवन वेलोसिटी है, जो उसने वेलोसिटी अब हासिल कर ली वो है 10 मीटर पर सेकंड। तो अब इनिशियल वेलोसिटी अगर जीरो हो गई तो इसका मतलब है ये जो वेलोसिटी है ये कौन सी है, फाइनल वेलोसिटी है, यानी कि फाइनल वेलोसिटी आ गई 10 मीटर पर सेकंड। अब इस वेलोसिटी को गेन करने में जो टाइम लगा वो कितना लगा, 5 सेकेंड्स, यानी कि हमारे पास टाइम टी आ गया 5 सेकेंड्स। मालूम क्या करना है, calculate the acceleration, the distance covered. अब हम एक्सेलरेशन फाइंड करने जा रहे हैं। फार्मूला एक्सेलरेशन फाइंड करने का क्या है, for acceleration a is equals to V F minus V I upon T. ये अभी हमने पिछले numerical में भी देखा कि हमारे पास जो है वो final velocity minus initial velocity divided by time, ये एक्सेलरेशन फाइंड करने का फॉर्मूला है हमारे पास। और अगर डिस्टेंस मालूम करना हो इस कंडीशन में, तो डिस्टेंस मालूम करने के लिए जो हमारे पास फॉर्मूला मौजूद है वो सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन है, s is equals to V I T plus half A T square, यानी कि हमारे पास ये सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन के जरिए हम अपना डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे। तो पहले हम एक्सेलरेशन फाइंड कर लेते हैं सॉल्यूशन में। फर्स्ट वी फाइंड एक्सेलरेशन। तो हमारे पास एक्सेलरेशन फाइंड करने का जो फॉर्मूला है वो था V F minus V I upon T. तो फाइनल वेलोसिटी हमें दी हुई थी 10 माइनस इनिशियल वेलोसिटी क्योंकि जीरो थी तो 10 माइनस 0 डिवाइडेड बाय 5। तो 10 में से 0 माइनस करेंगे 10 ही रहेगा, और 10 को 5 से डिवाइड कर देंगे तो 10 को 5 से डिवाइड करने पर हमारा एक्सेलरेशन बन गया 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, यानी कि हमारे पास जो एक्सेलरेशन की वैल्यू आ गई वो आ गई 2 metre per second square. Now find distance. अब हम डिस्टेंस फाइंड कर लेते हैं, जैसे हमने फॉर्मूले में लिखा था कि हम डिस्टेंस फाइंड करेंगे सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन से, जो कि है s is equals to V I T plus half A T square. अब इस फॉर्मूले को लगाकर हम एक्सेलरेशन सॉरी डिस्टेंस फाइंड कर लेंगे। तो हमारे पास वैल्यूज गिवन है वी आई टी, तो s is equals to V I, initial velocity क्योंकि जीरो थी, मल्टीप्लाई बाय टी यानी कि टाइम जो कि 5 सेकंड्स है, तो 0 multiply by 5 plus 1 upon two as it is. Acceleration अभी हमने ऊपर फाइंड किया 2 आ गया हमारे पास, और टी स्क्वायर यानी कि टाइम का स्क्वायर, तो टाइम हमारे पास 5 था, तो टाइम टी की जगह हमारे पास 5 आ गया और 5 के ऊपर स्क्वायर आ गया। तो हमारा, हमारी इक्वेशन बन गई s is equals to 0 multiply by 5 plus 1 upon two into two into five का होल स्क्वायर।
इसको अगर हम सॉल्व करें तो आप जानते हैं जीरो से किसी भी नंबर को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो उसका आंसर जो होता है वो जीरो ही होता है। तो जीरो फाइव ज़ा zero plus one upon two into two और फाइव का स्क्वायर, फाइव के स्क्वायर का मतलब है फाइव मल्टीप्लाई बाय फाइव, यानी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करना है, तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव आ गया हमारे पास। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो टू और टू ये दोनों आपस में कैंसिल हो सकते हैं, ठीक है, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, तो हमारे पास क्या बचेगा, सिर्फ ट्वेंटी फाइव बचेगा, क्योंकि वन अपॉइंट टू जो है हमारे पास डिनोमिनेटर में मौजूद है और साथ में टू है, तो क्रॉस के अंदर दोनों वैल्यूज आपस में कैंसिल हो जाएंगी, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव बचेगा, तो हमारा डिस्टेंस निकल आएगा twenty five metre. Problem number three point six हम सॉल्व करने जा रहे हैं, जिसकी स्टेटमेंट आपके सामने मौजूद है। A car starts from rest and after 20 seconds its velocity becomes 108 kilometer per hour. Find the acceleration of the car. अच्छा, अगर हम देखें यहाँ पर तो पहली चीज तो वही है, स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट, ये हम पिछले numerical में डिस्कस कर चुके हैं कि जब भी हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट होता है, यानी रेस्ट से चलना शुरू करता है, तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो होती है। तो डेटा में हमारे पास इसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। तो इनिशियल वेलोसिटी हमारी जीरो हो गई। फाइनल वेलोसिटी जो हमें दी हुई है वो कितनी है, 108 किलोमीटर पर आवर। अब यहाँ पर एक और चीज समझने की है, वो ये है, अब numerical तो बिल्कुल पिछले वाले numerical की तरह है, लेकिन ये एक नई चीज हमारे सामने आई, क्योंकि अभी तक जो हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे उसमें हमने वेलोसिटी का जो यूनिट पढ़ा था वो पढ़ा था हमने मीटर पर सेकेंड, लेकिन यहां पर जो वेलोसिटी का यूनिट आ गया वो आ गया किलोमीटर पर आवर। तो अब हमने क्या करना है, किलोमीटर को मीटर में चेंज करना है, तो इसका मतलब है 108 को मल्टीप्लाई करेंगे 1000 के साथ, क्योंकि एक किलोमीटर में 1000 मीटर होते हैं, तो 108 किलोमीटर है तो मीटर कितने हो जाएंगे, 108 मल्टीप्लाई बाय 1000। अब क्या है, पर आवर, आर, आर को कन्वर्ट करना है सेकंड्स में, क्योंकि यूनिट क्या बनाना है, मीटर पर सेकंड। अब आवर को सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए तो हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा कि एक आवर में कितने सेकंड्स होते हैं। तो ये हमने कन्वर्जन ऑफ यूनिट्स में पढ़ा था कि हमारे पास एक आवर में 3600 सेकंड्स होते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारी जो स्टेटमेंट बनेगी वो क्या बनेगी, 108 मल्टीप्लाई बाय 1000। अब मैं आपको दोबारा से रिपीट कर दूं कि 1000 कहां से आया, किलोमीटर को मीटर में चेंज करने से 1000 मल्टीप्लाई हुआ, क्योंकि एक किलोमीटर में 1000 मीटर होते हैं, डिवाइडेड बाय 3600। 3600 ही से क्यों डिवाइड किया, क्योंकि हम आवर को चेंज करने जा रहे हैं सेकंड्स में, और एक आवर में 3600 सेकंड्स हैं। तो इसलिए जब भी आपको वेलोसिटी का यूनिट, चाहे वो इनिशियल वेलोसिटी हो या फाइनल वेलोसिटी, जब भी वेलोसिटी का यूनिट किलोमीटर पर आवर में दिया जाएगा, आपने इसी तरीके से उसको कन्वर्ट करना है। कैसे कन्वर्ट करना है, जो भी वैल्यू दी हुई है, जैसे यहाँ की यहाँ वैल्यू क्या दी हुई है 108, जो भी वैल्यू दी हुई है उसको 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे और डिवाइड कर देंगे 3600 से। तो हम यहाँ कैलकुलेटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, और अगर वैसे हम सॉल्व करें तो हमारे पास कैंसिलेशन के बाद इसका आंसर क्या बन जाएगा, 30 मीटर पर सेकेंड। क्लियर हो गई बात, यानी हम वेलोसिटी का जो यूनिट था किलोमीटर पर आवर, अब वो तब्दील होकर क्या हो गया, मीटर पर सेकेंड। तो फाइनल वेलोसिटी क्या बन गई, 30 मीटर पर सेकेंड।
जबकि टाइम कंज्यूम हुआ 20 सेकेंड्स। और मालूम क्या करना है, एक्सेलरेशन। अब तो ये वही Numerical बन गया जो अभी हमने पहले सॉल्व किया। एक्सेलरेशन का फॉर्मूला अभी आपके सामने नहीं आया, लेकिन आपके जहन में आ गया होगा कि हमने अभी दो Numerical में एक्सेलरेशन का फॉर्मूला यूज किया है। वेरी गुड, बिल्कुल सही गेस किया आपने कि हमारा एक्सेलरेशन का फॉर्मूला है V F minus V I upon T. तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला हमारे सामने आ गया, A is equal to V F minus V I upon T. तो हमारे पास सॉल्यूशन में आ जाए तो हमारे पास आ गया वी एफ की वैल्यू 30 माइनस वी आई की वैल्यू 0, तो 30 minus 0 equals to 30 divided by time 20 seconds था तो डिवाइडेड बाय 20, तो हमने 30 डिवाइडेड बाय 20, तो 30 को जब कैलकुलेटर की मदद से हम 20 से डिवाइड करेंगे तो हमारा एक्सेलरेशन आ जाएगा 1.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, यानी कि हमारे पास आ गया acceleration 1.5 metre per second square. Metre per second square acceleration का यूनिट जो कि हमें आंसर के साथ लाजमी प्लेस करना होता है। Solve following numericals from text book. आपकी अपनी टेक्स्ट बुक जिसके प्रॉब्लम नंबर 3.4 और थ्री पॉइंट, सॉरी, 3.5 और 3.6 इस लेक्चर में सॉल्व की गई। अब 3.1, 3.2 ये दोनों न्यूमेरिकल्स आपने खुद सॉल्व करने हैं, जिसके अंदर मैं आपको थोड़ी सी हिंट दे देता हूं। Find the time taken by sunlight to reach the ground if the distance between the sun and the earth is 1.5 multiply by 10 की power 8 kilometre, velocity of light is 3 multiply by 10 की पावर 8 मीटर पर सेकेंड। अब आपने मालूम क्या करना है, टाइम मालूम करना है, ठीक है। डिस्टेंस दिया हुआ है 1.5 मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर 8 किलोमीटर। अब ये जो किलोमीटर है इसको हमेशा मीटर में तब्दील करेंगे, तो किलोमीटर से मीटर में तब्दील करना भी हमने सीखा कि जब भी किलोमीटर से मीटर में तब्दील करेंगे तो मल्टीप्लाई बाय 1000 कर देंगे। वेरी गुड, तो हमने कर दिया मल्टीप्लाई बाय 1000, ठीक हो गया। तो हमने मालूम क्या करना है, टाइम, वेलोसिटी और डिस्टेंस दिया हुआ है, फॉर्मूला लगाएंगे और टाइम फाइंड कर लेंगे। Problem number 3.2, a person hears the echo of his own sound from a distance hill after 2 second. एक शख्स है जो अपनी ही इको सुनता है, यानी कि उसको अपना जो साउंड है उसकी इको सुनाई देती है, ठीक है, कितनी देर बाद, 2 सेकेंड के बाद। अब आपने ये बताना है how far away is he from the hill, अब वो हिल से कितना दूरी पर मौजूद है if the speed of sound is 330 metre per second. इसका मतलब ये हुआ कि मालूम क्या करना है, डिस्टेंस मालूम करना है। वेरी गुड, यानी कि हमारे पास टाइम दिया हुआ है और वेलोसिटी यानी कि स्पीड दी हुई है, स्पीड और टाइम गिवन है, मालूम क्या करना है, डिस्टेंस मालूम करना है, तो फॉर्मूला लगाकर हम डिस्टेंस फाइंड कर लेंगे। इसी तरह problem number 3.3, a car is moving with a velocity of 36 kilometre per hour. अब फिर दोबारा से Numerical में यूनिट क्या आ गया, किलोमीटर पर आवर, ठीक है, इस किलोमीटर पर आवर को आपने तब्दील करना है। अब यहां एक और चीज जो समझने की है वो गौर से समझ लें, इज ब्रॉट टू रेस्ट, यानी कि एक कार जो मूव कर रही थी 36 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, brought to rest in 5 second, 5 second के बाद वो क्या हो गई, रेस्ट की हालत में आ गई। अच्छा, इससे पहले जो Numerical हमने सीखे उसमें क्या कहा था कि स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट, यानी कि वो रेस्ट से चलना शुरू कर रही है, तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो लिख दी। अब क्या कह रहा है, ब्रॉट टू रेस्ट, यानी पहले चल रही थी अब रेस्ट की हालत में आ गई, तो इसका मतलब यह है कि पहले जो चल रही थी वो वेलोसिटी थी, अब रेस्ट की हालत में आ गई तो वो इनिशियल वेलोसिटी, अब रेस्ट की हालत में आ गई तो फाइनल वेलोसिटी जीरो हो गई। यानी कि जब कोई ऑब्जेक्ट चलते चलते रुक जाए, यानी चलने के बाद स्टॉप हो जाए, रेस्ट की हालत में बाद में आए तो फाइनल वेलोसिटी जीरो, और रेस्ट से चलना शुरू करे तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो। ये numerical के लिए आपको अपने दिमाग में रखना पड़ेगा, ठीक है। और मालूम क्या करना है, एक्सेलरेशन फाइंड करना है। एक्सेलरेशन आप आसानी से कर लेंगे, फॉर्मूला याद है आपको, a is equals to V F minus V I upon T. Problem number 3.4 बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। इसमें आपको इनिशियल वेलोसिटी भी दी हुई है, फाइनल वेलोसिटी भी दी हुई है, टाइम भी दिया हुआ है और एक्सेलरेशन फाइंड करना है। ये था आज का physics का हमारा लेक्चर। इन न्यूमेरिकल्स को इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह हाफिज़।